Hello guys, welcome to Vidya Laxmi coaching. Guys, मैं आप लोगों के लिए आज Class-10 जो कि फर्स्ट चैप्टर विकास लेकर आई है। तो आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर विकास से रिलेटेड जो बैसिक क्वेश्चन है वो बताने वाले हैं और बैसिक क्वेश्चन के माध्यम से ही आपका एक्सप्लेन भी हो जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग बैसिक क्वेश्चन की ओर। तो देखिए, चैप्टर 1 विकास का बैसिक क्वेश्चन फर्स्ट नंबर है कि जीडीपी का क्या अर्थ है। तो जीडीपी का अर्थ है सकल घरेलू उत्पाद। ओके, और दो नंबर क्वेश्चन है कि देशों के विकास की तुलना करने का सबसे महत्वपूर्ण आधार क्या है। तो इसका उत्तर होंगे औसत आय। फिर थ्री नंबर क्वेश्चन है, हमारे समाज में विभिन्न वर्गों के विकास के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है तो लोकतांत्रिक राजनीतिक प्रक्रिया द्वारा। फिर नंबर फोर क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है। तो इसका उत्तर होंगे केरल। फाइव नंबर क्वेश्चन है, केरल में शिशु मृत्यु दर सबसे कम क्यों है। तो इसका उत्तर होंगे यहाँ मूल स्वास्थ्य एवं शिक्षा सुविधाओं का प्रावधान है। फिर सिक्स नंबर क्वेश्चन है, सर्वाधिक मानव विकास सूचकांक वाला राज्य कौन सा है। तो इसका उत्तर होंगे केरल। फिर देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक की गणना किस संगठन के द्वारा की जाती है। तो इसका उत्तर होंगे यूएनडीपी, एक ये संगठन है। ओके, चलिए फिर एट नंबर, जीवन प्रत्याशा से क्या अभिप्राय है। तो इसका उत्तर होंगे व्यक्ति के संभावित जीवित रहने का औसत वर्ष। नाइन नंबर क्वेश्चन है कि विश्व बैंक के अनुसार 2004 ईस्वी में भारत वर्ष में प्रति व्यक्ति आय क्या थी। तो इसका उत्तर होंगे 620 डॉलर से कम। ओके, ये 2004 का आंकड़ा है। फिर टेन नंबर क्वेश्चन है, जन सुविधाओं का क्या अर्थ है। तो इसका उत्तर होंगे ये सुविधाएं जो मानव जीवन को बेहतर बनाने के लिए आवश्यक होती है। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, इलेवन नंबर क्वेश्चन है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है। इसका उत्तर होंगे राशन वितरण की वह प्रणाली जिसके द्वारा उचित मूल्यों पर गरीबों को सरकारी दुकानों के माध्यम से राशन बांटा जाता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय क्या है। तो इसका उत्तर होंगे जब कुल राष्ट्रीय आय को कुल जनसंख्या से भाग करते हैं तो उस राशि को प्रति व्यक्ति आय कहते हैं।
नेक्स्ट थर्टी नंबर क्वेश्चन है, मानव विकास का क्या उद्देश्य है? इसका उत्तर होंगे, मानव विकास का यह उद्देश्य है कि जीवन की ऐसी परिस्थितियों उत्पन्न करे जो लोगों को अपनी प्रतिभा के अनुसार आर्थिक एवं सृजनात्मक जीवन जी सकने में सहायक हो, उसे मानव विकास कहते हैं। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय की परिभाषा लिखिए। इसका उत्तर होंगे, देश के सभी उत्पादनों एवं सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य के साथ यदि विदेशों से प्राप्त आय को जोड़ लिया जाए तो वह राष्ट्रीय आय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर, आय के अतिरिक्त विकास को जानने के लिए कौन कौन से कारक या मापदंड है? इसका उत्तर होंगे अच्छा व्यवहार, समानता, स्वतंत्रता एवं सुरक्षा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, बांधों का क्या लाभ है? इसका उत्तर होंगे, बांधों से सिंचाई की सुविधाएं बढ़ती है एवं एक बड़ी मात्रा में बिजली उपलब्ध होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटीन नंबर है, शरीर द्रव्यमान सूचकांक को कैसे माप सकते हैं? इसका उत्तर होंगे, किसी व्यक्ति की कुल वजन को उसकी लंबाई के वर्ग से भाग देकर शरीर द्रव्यमान सूचकांक निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन नंबर, उपभोग का क्या अर्थ है? इसका उत्तर होंगे, आवश्यकता की प्रत्यक्ष संतुष्टि के लिए किसी पदार्थ की उपयोगिता का प्रयोग करना ही उपभोग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पादन क्या है? इसका आंसर होंगे, वह आर्थिक क्रिया जिसके द्वारा किसी वस्तु अथवा सेवा को उपयोगी तथा मूल्यवान बनाया जाता है उसे उत्पादन कहा जाता है। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, विश्व बैंक के अनुसार कौन से देशों को विकसित माना जाता है? इसका उत्तर होंगे, उन देशों को विकसित माना जाता है जहां व्यक्ति की आय वर्ष भर में दस हजार छियासठ डॉलर से अधिक हो। नेक्स्ट ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, कुछ लोग बांधों का विरोध क्यों करते हैं? इसका उत्तर होंगे, कुछ लोग बांधों का विरोध इसलिए करते हैं क्योंकि उनको बेघर होने का डर बना रहता है और पानी में उसकी खेती योग्य भूमि डूब जाती है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है कि भूमिहीन ग्रामीण मजदूर की क्या आकांक्षाएं होती है? तो इसका उत्तर होंगे कि भूमिहीन ग्रामीण मजदूर की आकांक्षाएं निम्न है। फर्स्ट नंबर, काम करने के अधिक दिन और बेहतर मजदूरी। नंबर टू, स्थानीय स्कूल उनके बच्चों को उत्तम शिक्षा प्राप्त करने में योग्य। नंबर तीन, कोई सामाजिक भेदभाव नहीं और गांव में वे भी नेता बन सकते हैं।
Next twenty three number question, Punjab के समृद्धि किसान की क्या आकांक्षाएं होती हैं? इसका उत्तर होंगे पंजाब के समृद्धि किसान की निम्न आकांक्षाएं हैं। नंबर वन, किसान को उनकी उपज के लिए ज़्यादा समर्थन मूल्यों की प्राप्ति। नंबर टू, मेहनती और सस्ते मजदूर। नंबर थ्री, बच्चों को विदेशों में बसाना आदि। नेक्स्ट नंबर ट्वेंटी फोर, शिशु मृत्यु दर किसे कहते हैं? इसका उत्तर होंगे किसी वर्ष में पैदा हुए एक हज़ार जीवित बच्चों में से एक वर्ष की आयु से पहले मर जाने वाले बच्चों का अनुपात को शिशु मृत्यु दर कहते हैं। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन, एक विकसित देश और विकासशील देश की मुख्य विशेषताएं क्या होती है? तो पहले विकसित देश का करते हैं। तो विकसित देश फर्स्ट, नई तकनीक व विकसित उद्योग। नंबर टू, उच्च स्तरीय रहन सहन। नंबर थ्री, उच्च प्रति व्यक्ति आय। नंबर फोर, साक्षरता दर उच्च। अब आते हैं विकासशील देश। फर्स्ट, औद्योगिक रूप से पिछड़े हुए। सेकेंड, निम्न प्रति व्यक्ति आय। थर्ड, निम्न स्तरीय रहन सहन। फोर्थ, साक्षरता दर निम्न, यानी साक्षरता दर में कमी। Next twenty six number question, विकास क्या होता है? इसका उत्तर होंगे विकास जीवन में प्रगति एवं सुधार को बतलाता है। Next twenty seven number question, आर्थिक विकास के लिए साक्षरता क्यों अनिवार्य है, स्पष्ट करें। इसका उत्तर होंगे फर्स्ट नंबर, यह ज्ञान और दक्षता देता है। सेकेंड, रोजगार उत्पन्न कराता है। थर्ड, आधुनिक तकनीक को लागू करने की क्षमता को बढ़ाता है। फोर्थ, नए उद्योगों को स्थापित करने की क्षमता का विकास। फाइव नंबर, लोगों को स्वच्छता, स्वस्थ विज्ञान तथा बीमारियों के प्रति जागरूक करना तथा नियंत्रण करना। Next twenty eight number question और यही क्वेश्चन लास्ट, अनवीकरणीय संसाधनों का उचित उपयोग क्यों आवश्यक है? इसका उत्तर होंगे क्योंकि ये संसाधन सीमित मात्रा में उपलब्ध है और इन्हें पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता है, उसे अनवीकरणीय संसाधन कहा जाता है। तो चलिए गाइज, आज यहीं पर समाप्त करते हैं और फिर नेक्स्ट वीडियो में विकास से रिलेटेड जितना क्वेश्चन है उसका आंसर बताने वाले हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।